Hi everyone, so I am back with the sixth video, यानी कि आपका छठा महीना शुरू हो चुका है। हमने पिछले वीडियोस में सुना कि 20 वीक्स तक, 22 वीक्स तक, जब तक आपका फिफ्थ मंथ चल रहा है, क्या क्या चेंजेस आते हैं। कैसी लग रही है आपको ये सीरीज़? बहुत सारे लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग मुझे लिख रहे हैं मैडम जल्दी जल्दी अपलोड करो, हमारा 7वां महीना 8वां महीना चल रहा है। तसल्ली रखो, हर 3-4 दिन पे हमारा एक नया वीडियो अपलोड हो रहा है। सारे वीडियोस बन चुके हैं, सिर्फ एडिटिंग होनी बाकी है। By the end of July आपको सारे वीडियोस इंक्लूडिंग डिलीवरी के समय क्या सामान लेके जाना है लेबर रूम में, वो चेकलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। सो अब आते हैं छठे महीने में। छठे महीने में यानी कि करीब करीब 22 हफ्ते के बाद, क्योंकि हर महीने करीब करीब 4 हफ्ते होते हैं, तो अगर 4 हफ्ते को 5 से मल्टीप्लाई करो तो 20 वीक्स, 20, 21, 22 मैक्सिमम के बाद आपका 6 मंथ लग जाता है, क्योंकि हर महीने में 4 हफ्ते से ज़्यादा वीक्स होते हैं। हर महीने 4 हफ्ते नहीं होते, 28 डेज नहीं होते, 30, 31 डेज होते हैं। तो 5 महीने के एंड तक आते आते आपके 21, 22 वीक्स कंप्लीट हो जाते हैं। अब इस समय बच्चा करीब करीब 2 पाउंड यानी कि करीब करीब 0.8 kg, 1 kilo से थोड़ा कम होता है, करीब 12 इंच लंबा हो जाता है, यानी कि 1 फुट लंबा हो जाता है, एक डॉल की तरह दिखता है। मुझे ये सब कैसे पता है? क्योंकि कभी कभी जब एबॉर्शन के केसेस आते हैं, 6 मंथ्स में जब बच्चा पैदा होता है तो बिल्कुल दिखने में डॉल जैसा ही दिखता है, क्योंकि सोनोग्राफी में तो हम उसको जूम करके बड़ा कर लेते हैं और छोटा करके छोटा कर लेते हैं, तो एग्जैक्टली साइज़ पता नहीं चलता। लेकिन एक्चुअली 6 मंथ्स का बच्चा, उसके हाथ पैर बहुत अच्छे से बन जाते हैं। अब वो जब किक करेगा बच्चा आपको तो बहुत अच्छे से आपको फील होगा, क्योंकि अब उसके हाथ पैर काफ़ी स्ट्रांग हो चुके हैं, स्पेशली पैर काफ़ी स्ट्रांग हो गए, तो आपको किकिंग बहुत अच्छे से फील होगी। बच्चे का जो बम्प है, जो आपका पेट है, अब वो बहुत क्लियरली दिखेगा। मैंने आपको बताया था कि 4th month में हल्का सा बल जाता है, स्पेशली जो पतली लेडीज हैं उनमें दिखता है। 5वें महीने में जस्ट अम्बिलिकस यानी कि नेवल, जो आपका जो नेवल होता है उसके लोअर बॉर्डर पे नीचे की तरफ तक आपका बल्ज आता है। 6 मंथ तक आते आते आपका जो यूट्रस है, बच्चादानी है, वो नेवल के ऊपर वाले बॉर्डर तक आ जाता है। तो जब हम डॉक्टर्स आपको एग्जामिन करते हैं तो हमको बताया जाता है, हम जूनियर्स को भी सिखाते हैं कि 24 हफ्ते से 36 हफ्ते तक जब आप सेंटीमीटर्स में इंची टेप लगा के अगर आप मेजर करते हैं अपनी हाइट, तो यूट्रस का साइज एग्जैक्टली उतना ही होता है जितना कि उस समय वीक्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल 24 वीक्स का अगर यूट्रस है या 24 वीक्स की प्रेगनेंसी है, तो आपका जो ये साइज है, जो कि हड्डी नीचे जो सिम्फाइसिस प्यूबिस है वहां से लेके ऊपर तक एग्जैक्टली उतना ही सेंटीमीटर होता है। तो ये हम लोग कई बार मेजर करते हैं ऑब्स्टेट्रिक्स डिपार्टमेंट में, और आपको भी ये पता होना चाहिए कि अगर ये साइज आपका कोरिलेट कर रहा है, आप इंची टेप से घर पे मेजर करिए कि आपका साइज हड्डी से लेके यूट्रस के टॉप तक अगर मेजर करने पे बिल्कुल एग्जैक्टली उतना आ रहा है जितना कि आपके जेस्टेशनल एज है, तो इसका मतलब आपके बच्चे की ग्रोथ सही चल रही है। इस समय जब सोनोग्राफी करते हैं, अगर मान लीजिए आपने पहले सोनोग्राफी नहीं कराई है, तो 6 मंथ में अगर सोनोग्राफी करके हमको बच्चे की एज पता करनी है कि बच्चा कितने हफ्ते का है, प्रेगनेंसी कितने हफ्ते की है, तो बच्चे को सिर के मेजरमेंट हम लेते हैं, यानी कि बाईपैराइटल डायमीटर, जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक बच्चे का जो डायमीटर होता है उसको हम लेते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा डॉक्टर आपकी जब सोनोग्राफी करती हैं तो BPD यानी कि बाईपैराइटल डायमीटर, FL यानी कि फीमर लेंथ, AC यानी कि एब्डोमिनल सर्कमफ्रेंस, और एक और चीज़ यानी कि CRL, CRL यानी कि क्राउन रम्प लेंथ। ये 3-4 चीज़ें, 5 चीज़ें मेजर होती हैं, including head circumference HC। Okay, तो इस समय 6 मंथ में अगर आपने पहले सोनोग्राफी नहीं कराई है तो आपकी डॉक्टर आपके बच्चे का BPD यानी कि बाईपैरेटल डायमीटर चेक करके पता करेंगी कि आपकी नॉर्मल जेस्टेशनल एज, आपकी एवरेज जेस्टेशनल एज आपकी LMP से मैच कर रही है कि नहीं। अब जैसे कि मैंने बताया, बच्चा स्ट्रांग हो गया है, बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया है, आपको इजीली किक्स फील हो रही है, जिसको कि बोलते हैं क्विकनिंग। क्विकनिंग यानी कि पहली बार जब आपको बच्चे का मूवमेंट पता चलता है। कई लोगों को 6 मंथ में पता चलता है, वरना नॉर्मली 5th month तक आते आते पता चलने लगता है। इस समय बच्चा थोड़ा सा वायबिलिटी की तरफ जाता है। अब अगर इंडिया की बात करें तो हमारी कंट्री में अभी भी 28 वीक्स को वायबिलिटी पीरियड माना गया है, यानी कि 7वां महीना जब खत्म होता है तब बच्चा वायबल होता है, ठीक है। लेकिन पीडियाट्रिक्स जो होते हैं, जो पीडियाट्रिशियंस हैं, उन्होंने लेटली अभी जो इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिशियंस है उन्होंने 24 वीक्स यानी कि 6 मंथ के बच्चे को भी वायबिलिटी पीरियड में मान लिया है। यानी कि अगर 24 हफ्ते पे बच्चा पैदा हो रहा है तो चांसेस हैं कि अच्छी केयर के साथ उसको बचाया जा सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और इंडियन गवर्नमेंट ने क्या नॉर्म्स रखे हैं कि एक प्रेग्नेंट लेडी को, जिसको कि फैसिलिटीज़ नहीं है डॉक्टर के पास जाने की, हॉस्पिटल पास में नहीं है, उनको कितनी बार पूरे 9 महीने में चेकअप जरूरी है। तो उसका पहला चेकअप 16 हफ्ते पे होना चाहिए, 16 हफ्ते यानी कि चौथा महीना। सेकेंड चेकअप होना चाहिए 6th month में यानी कि 24 वीक्स के अराउंड। थर्ड चेकअप होता है 32 वीक्स यानी कि 32 हफ्ते जब 8th month लग रहा है। और एक लास्ट चेकअप होना चाहिए 36 वीक्स पे, जिसमें कि बच्चे की पोजीशन, प्लासेंटा की पोजीशन, आपका फ्लूइड कितना है, ये सारा चेकअप जरूरी है। इंडियन गवर्नमेंट ने इसमें और कम कर दिया है, 4 की जगह 3 विजिट्स कर दी है। हालांकि अभी इतनी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अभी जगह जगह PHCs, primary health care centres में गायनेकोलॉजिस्ट और ऑब्स्टेट्रिशियंस बैठने लगी हैं और पेशेंट्स को अच्छे केयर मिलने लगी है। इवन रिमोट विलेजेस में जहां पर प्रॉपर हॉस्पिटल नहीं है वहां पर भी प्रॉपर केयर हो जाती है। बट इंडियन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग अगर आप नहीं आ पा रही हैं तो एटलीस्ट आपको 3 बार हॉस्पिटल आना है। और वो 3 बार कौन से वीक्स हैं? 20वां हफ्ता जब एनोमली स्कैन करते हैं यानी कि 5वां महीना, जिसमें आपका डिटेल्ड स्कैन होता है, बच्चे में कोई खराबी हो तो बच्चे को गिराया जा सकता है, क्योंकि MTP act के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था पिछली बार 20 वीक्स तक बच्चे को गिराया जा सकता है अगर 2 गायनेकोलॉजिस्ट साइन करें और अप्रूव करें, ठीक है। जो सेकेंड विजिट है वो एटलीस्ट 32 वीक्स पे होनी चाहिए यानी कि 8th month में, और लास्ट विजिट 36 वीक्स में बहुत जरूरी है, 9th month के एंड तक आते आते। अब आते हैं आपकी प्रॉब्लम्स क्या बढ़ेंगी। वेल ऑब्वियसली आपका बेबी बम्प बढ़ रहा है, आपका वेट बढ़ रहा है, आपका पेट बढ़ रहा है, आपकी स्पाइन में चेंजेस आएंगी जो कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ। आपकी स्पाइन का जो कर्व होता है वो पूरा चेंज हो जाता है, उसमें लंबर लॉर्डोसिस हो जाता है यानी कि आपका पेट ऐसे हो जाता है और आपकी स्पाइन पीछे की तरफ झुक जाती है, तो आपको बैक एक बढ़ सकता है, स्पेशली अगर आपको शुरू से बैक एक था या फिर आपका वेट कंट्रोल में नहीं था शुरू से, तो आपका बैक एक बढ़ेगा।
आपको जितनी भी पहले से प्रॉब्लम्स हो रही थी, आपको पाइल्स है तो पाइल्स बढ़ जाएगा, आपको इनडाइजेशन है, हार्ट बर्न है, कुछ खा रहे हैं तो रिगर्जिटेशन हो रहा है, जलन हो रही है, ये सारी चीज़ें बढ़ेंगी। कॉन्स्टिपेशन बढ़ जाता है। पाइल्स जैसे कि मैंने बताया, जो लोग प्रोन होते हैं उनको पाइल्स और पैरों में वैरिकोज वेन्स बढ़ जाती हैं। आपका वेट बढ़ने की वजह से आपके पैरों में स्वेलिंग और आपके पैरों में दर्द शुरू हो जाता है। बहुत से पेशेंट्स बोलते हैं मैडम रात में नींद नहीं आती, पिंडियाँ इतनी दुखती हैं। पिंडियाँ यानी कि आपके घुटने के नीचे का जो पैर है बहुत ज़्यादा दुखता है, कई लोग उसको टाइट बांध के सोते हैं। इसके लिए मेरी एडवाइस है कि आप जितना पोटेशियम रिच फूड ले पाएँ, जैसे कि कोकोनट वाटर हो गया यानी कि नारियल पानी, मौसमी का जूस हो गया, या फिर प्लेन मौसमी या संतरा खा लें, इससे आपके जो क्रैम्प्स हैं, मस्कुलर क्रैम्प्स वो कम हो जाएंगे। और कुछ दवाइयाँ भी हम लोग देते हैं, जैसे कि कार्निटीन वाली दवाइयाँ होती हैं, वो मस्कुलर क्रैम्प्स को कम करती हैं। सिमिलरली आपको जो यूरिन प्रॉब्लम्स थी कि भाई यूरिन बार बार लग रहा है, वो शुरू में 3 मंथ्स में ज़्यादा था, 4th 5th 6th month में जब वो बच्चा पेट में आ जाता है तो वो जो प्रेशर है ब्लैडर पे वो तो कम हो जाता है, लेकिन क्योंकि अब बच्चे का सिर नीचे है, वेट बढ़ गया यूट्रस का, तो आप जब भी खांसेंगी या फिर एकदम झटके से उठेंगी तो कभी कभी यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम हो जाती है। Last but not the least, आपके स्ट्रेच मार्क्स डेवलप होने शुरू हो जाते हैं। अगर आप शुरू से स्ट्रेच मार्क्स आपको नहीं थे, आपका वेट बहुत नॉर्मल था, तो अब 6 मंथ में आने के बाद आपके स्ट्रेच मार्क्स, क्योंकि आपका बम्प बढ़ रहा है, आपकी स्किन फट रही है, आपकी चमड़ी एकदम से एक्सपैंड कर रही है, तो अंदर जो इलास्टिक और कोलेजन फाइबर्स वो टूटने शुरू हो जाते हैं, तो स्ट्रेच मार्क्स बनेंगे। आपको जो बीच वाली लाइन है जो आपकी नाभि से लेकर नीचे बोन तक जाती है, जिसको हम लीनिया नाइग्रा बोलते हैं, इस पर मेरे काफ़ी सारे वीडियोस आ चुके हैं, ये काफ़ी डार्क हो जाती है। और किसी किसी केस में जब आपकी टोनिंग अच्छी नहीं है मसल्स की, स्पेशली जब आपका सेकंड या थर्ड या फोर्थ बच्चा है, तो आपकी जो मसल्स हैं, जो बीच की जो दो मसल है जिसको हम रेक्टस मसल बोलते हैं, वो एकदम ऐसे सेपरेट हो जाती है। इसको बोलते हैं रेक्टल डाइवेरिकेशन, यानी कि जब आप ऐसे नीचे हाथ रखेंगी तो आपको यूट्रस या बच्चे के पार्ट्स बड़े इजीली फील होते हैं। ऐसी लेडीज़ में जो एब्डोमिनल मसल्स हैं, जो पेट के मसल्स हैं, उनका टोन कम हो जाता है और ये धीरे धीरे डिलीवरी के बाद बाइंडर पहनने के बाद अपने आप ठीक हो जाता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स 6 मंथ से शुरू होती हैं क्योंकि आपका बम्प बढ़ गया है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करिए, लाइक करिए। बहुत ही जल्द हाजिर होंगी मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर। मुझसे पर्सनल कंसल्टेशन अगर आपको करना है तो मेरा नंबर है 9358545556। इस पे आप व्हाट्सएप करें या SMS करें, कॉल ना करें और अपॉइंटमेंट बुक कराएं।